एसी पहला कुछछ डवालवेलमेंट्स बारे गाल कर चुके हैं लेट्एस्ट बैइलनीड बैंकिंग के बैंकिंग इन्डस्टी दे विच एक साद वच कडियां कडियां डवालमेंट्स हींग तो उसे लटीन कोगे कानुटिंव करते होए देख के होर कर्य ही डवल्मेंटस हो या ने ऑदे विच असी देख देख देया के अदेट्या बर्ला आइडिया पेमेंट बैंक बर्ला घुर्प बारे सारे जान नहीं है आपा आइडिया मोबाईल कंपनी सी और आफ वस ओन हुंड बाय बर्ला और ये भी ऐसी जान देया कि आइडिया ने बाद वोड़ा फोन देना एग्रिमेंट करके दुवारा जड़ी सी एक नमी कंपनी बना लेती जड़ी कि इस वेले किते न किते मुश्किल दिवच भी जा रही है पर अधित्या बरला आइडिया पेमेंट बेंक इदा भी लाइसे इन सिज़ा सिगा और उना ने इस दा वाइंडिंग अप वस्ते अप्लाई कर देता और अठाई जुलाई दो हजार वी नो इना ने अपने जड़े ऑपरेशन सिगे बंद कर देते ना क्योंकि लास्यर दी डिवल्मेंट है इस करके थोड़ा काटे इंपॉर्टेंट कॉस् और पालिस्टी जड़ी सिगी बनाई इसे कि अर्जर्व मेंक अफिडिया ने और इंडिया देुच अफ़र पहला पेुन्या को गेंना पशाइब हएंग बाकी इफन बंक को ने पता होना चाहिदा है और दोजीर गालalen और पता होना चाहिदा है कि पएमेंट बैंक टे स्म ुस्ता है यह किन्य कैपीटल चाहे दिए पैमड वास्ते उस ल मेंट हम न हुद इता गया हुद ऑन्हों उनुख कर देता गयाadow त्यदिंद फार स्माळ फैनने घ्रग थिए सब्सक्राइब करेंट फाइदा कोई नहीं हो सब्सक्राइब के पेमेंट ट्रांसफर था कम सब्सक्राइब प्रवासी मजदूर या प्रवासी लोकी आये होई नहीं असानी देनाल अपने पैसे अपने कार्द वेच पे इज़ सकते हैं अधा बेसिक फंक्चेनिक के ही रहा जान दाओ हों जदो के स्मॉल फाइनांस बैंक देविच दोनों तरह दे खाते खोल सकते हैं डिमांड डिपा आफो मैंक। या स्याएं या पिपंट यौल आज त Tah wear это अनराथी अपckर डिशापर वर के लूंट होगया हैं। तो इस और बीज़ दिद्रेंसिज्च सब्सक्राइ और मेंचिल लोन करना ता फिर उपनी इन्वेस्पैंट किते करने बेसिकली zone बेंक तरी इन्वेस्टन्ट इनदा गौर्नेटिटी जार्थ एक रोड़ी कन तो स्वेज थे कर दोना चीनदा पता होना चाहिदा है बैंक्स तो स्वाद दोर स्ट बैंकिंग नाँ दोर स्टिप मैंगिंग थारबिकार के थार ऑदी सेवा करना और तए तो पेमेंट कार देना या कश कोलेट कर लेना या पेमेंट कर दो चेक कोलेट कर लेना all those kind of things that will cover under the DOST Banking पर initially जो काम कीटा ग्या है that is collection of checks या draft बना या शुरु केते गए ने जदो के बाकी cash वाला काम नहीं किता गया सो दिस वस अनॉंस्ट इन दा अपना बजेट वेच अनॉंस किता गया सिवां के दो स्टेप बैंकिंग जड़ी सिगी एहे बैंक शुरू करने और असी देख दें आए इस शीजनू के नौन फैनेंशल सर्विसेज वास्ते एक काम शुरू हो गया दैट इस नेकोशियल शुरू किता गया बट बाकी कमा वास्ते कैश वास्ते हाले शुरू नहीं किता गया हो सकता है कि जल्दी ओ भी शुरू हो जावे और इन्फरमेशन स्टेट बैंक आफ इंडिया हैस टाइड आप विद जुमैटो जुमैटो दिना टाइप किता हुना ने कि उना दिया डिल पूरी कर देती जाएगी डाट मेंज कि जुमैटो नो भी फाइदा हो गया उन्हों आंदन हो गई स्टेट मेंक तो और स्टेट मेंक फाइदा होगा के लो कॉस्ते जासिगा उन्हों जुमैटो तो सर्विसेज मिल जानगी हैं ना इस बेभी चार्ज़ेबल सर्वेशे विच कमेटी वास कॉंस्टिचूटेड ना इस नेक्स क्वेशन आसादा एक्जाम देविच तो असेस्ट गवर्मेंट एन असेस्मेंट आफ रलीव तो बैंक बॉर्वर इंपेक्टे बाइक कोविड-19 एह दोहजार वी दी इन्फरमेशन है दोहजार वी देविच गवर् पाइता दिती जावे तांके बैंक अदा भी नुक्सान ना होए और कस्टमर्स नो भी कोई रिलीव मिल जाएं सो एक्जाम देश सिद्धा क्वेशन थो हुए इस तरह पुछा जा सकता है और एदा जवाब क्यों होएगा राजीव महरिशी राजीव महरिशी राजीव महर इसी दी जड़ी चेर्में शेफ देवेचे हैं कमेटी बनाई गई सिगी और एक मेटी जड़ा सिगा तू रिस्पॉंट दा इस्चूज क्योंके सुप्रीम कोट ने भी डारेक्शन दिती सी गॉर्मेंनों के कस्टमर्स नो जे तुसी कोई बैनेफिट देना है कोई मतलग के के सारे बेंक का नेवेचे के यूनिफॉर्म प्रीक्रीन जोन गियांता कि पामे में向ने ये चले जावां पामे के काप में सीफ ना होना वास्ते और बेनेफ्ट Τर्ण यह Ihnen तर अन hatte और इसलिग नह microphone वास्ते भी या बैंक देंग कंट्रोल वास्ते भी जो आर्बेंग ने सुपरिजन करनी है आर्वी आ इन्हों भी देखना पहेगा कि जा रहे है तो ऊड़ासी कोई होरने पन्जाब ने जा रहे है तो अथर कोई सिस्टम होरने जी यूनिफॉर्म सिस्तम होगे ता एक कंप्लाइंस प्रक्टिसेज होन गया है यूनिफार्म होन गया बैंकिंग इंडस्ट्री देवेच्छ वेच्छ दे डारेक्टली इस तरह दा क्वश्चन नहीं बन्दा पर थानुए इंफर्मेशन है पता होनी चाहिए दिया बैंक्स दू आटोमेट एंपीए ओपरेशन्स नाओ वेन वी उस्टो डू बैंकिंग ता उस वहले एंपीडी कैल्कुलेशन मैनूल होन दी सिगी क्योंकि जिनने भी लोन देखाते हों दे सिगे ओह किताबां दे चोंदे सिगे लेजर दे चोंदे सिगे इक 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 मैनूली किसे चीज़नों कर देयां ता नेचरली ओदे वेचे साधी डिस्क्रीशन आ जाएगी जो तर डिस्क्रीशन आ जाएगी तो फिर मैनेजर भी यही चाहेगा कि कट्टो काट एंपीए शो किते जान पर जे कंप्यूटराइज हो गया ता कंप्यूटर ने आटोमेट आटोमेटेड एंपी अपरेशन के जिनने भी साधे लोन अकाउंट ने जिनने भी साधे अकाउंट से किने बैंकिंग इस्ट्री देवेचे कंप्यूटर ऑटोमेटिकली चला सिगा उन्हानूं डिक्लेर कार देगा के एंपी हेंगे ने जे ओहो गाइडलाइज नूँ पर नाइन गीडेड और नाइन पी डिक्लेर हो जैंदा था निचे की होंदा यह स्टेंडर होंदा और जजो एंपी हो जन्टाइज था नो पता है लो पूंट और नौन अग्टाय सब स्टैंड़ डाउट अटोलेंड लॉस इसट हो ने हो RBI expects banks to ensure that asset classification status is updated as part of the day-end process for the banks should not resort to manual intervention के manual intervention कोई नहीं होगी और सारे जारा सारा काम है आटोमेटिट हो जाएगा दाट मेंज NPA दी क्लासिफिकेशन आटोमेटिकरी क्योंप्यूटर कर देंगे जे 90 दिन तो उपर हो गया ता हो सबस्टेंडर हो गया जे एक साल तो अपर हो गया ता वो डाउटफूल हो गया और जे बोड ने या RBI ने कहता एक अटा लॉस अकाउंट डिकलियर होना चाहिएदा है ता ओ फिर लॉस अकाउंट डिकलियर कर देता जाएगा ग्षै took उढुडन की हों डाएक तसी जान देओ के जड़ौ का और सर्कार कोई कर रॉंडन बनादवे पर टींफER का देने , पर औस उर्डिनेस तैनीच विडिन जलूरी दिएंट आ पार्लिमेंट केंड़ा है गव्टेंट कोज्ड मो सेंट कुंपर ए Mem जो करना दे आया तो फिलें कानून लेके आ था अनदिया भी एचुर औरूमेंट पर शाधिया में जही है है now basically किस वास्ते cooperative banks दी supervision वास्ते and being parity in terms of rules and regulations in cooperative banks cooperative banks दी एक problem है की problem है कि they are governed by two set of bodies one is cooperative societies act क्योंकि सारे bank cooperative societies act देवेचे registered हो देने और नॉर्मली जिनने भी bank है गेने इस्टेट cooperative societies act देवेचे रिजिस्टर है गेने हैं क्योंकि जादा बैंक स्टेट वाइज है कि ने मल्टी लेवल जड़े cooperative banks है गेने वह बहुत कट है गेने जादा स्टेट वाइज को अपरेटी बैंक है गेने और स्टेट दे वेचे जड़ा रिजिस्टर होंदा है वो देखल पावर होंदी है कि वह हो उन्हादी मैनेजमेंट चेंटर्फियर कार सके उन्हादी supervision चेंटर्फियर कार सके तो उस चीज़ दो रोकन वास्ते और ना से करनी है कोई ठीक नहीं चाल रहा तो व दी मैनेजमेंट नु चेंज करन दी और पीजिवाइड बनी चाहिए करके यहीं कोपनी सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब नहीं रही तरह ज़ान वांना गर्वी कानौन लागण जाने ड़ाँ से लागण वासते लागण के लिए और कारना पर रिकोंट्रक्षिण और amalgamation of cooperative banks now example दे तौर दे होते हैं तुसी जान दे हो के पिछे पंजाब महराष्टा cooperative bank मौबदा एक बड़ा मशूर bank सेगा इट फिल्ड थेकर बेसिकली हो फेल हो गया सेगा उसनों बाद जड़ा सेगा आर्वे इस बर्जिंग विट सविट समधर bank also देख रहे हैं कि किता जा रहे हो दा हूं बट क्योंके ओह cooperative bank दी management या उस bank नों किसे नाल मर्ज नहीं किता जा सकता सेगा without the state government approval इस करके एह ordinance पास किता गया पर एह bill पास किता गया ताकि ओधी management नों भी change किता जा सके और जे उस bank नों किसे नाल मर्ज करने था मर्ज भी किता जा सके नो एक गल बहुत important है बहुत जरूरी है खास और ते cooperative bank वास्ते cooperative banks वास्ते और इना दी management नो regulate करन वास्ते 2010 ने वेच इक करनून बनाया गया सिगा 2010 ने वेच जड़ा के 2011 ने वेच इक bill पास किता गया और ओधे मताबक RBI नो और RBI दे थ्रू नभार नो पावर दिती गई कि ओह cooperative banka the supervision कर साथ है regulate कर साथ हो and of the interference कर साथ है पर supreme court ने होने होने तेक है जिए I think it is just a last month only is kanun नो रद कर देता क्योंके according to supreme court जड़ों कोई ऐस्ता दा कानून पास होनदा है which amounts to amendment in the constitution in that particular case what is required is apart from the fact के ओग बिल पार्लिमेंट चे पास होवे 50% of the states जिए सिगिया ओना दा पास करना भी ज़रूरी है क्योंके यह 2011 वाला ग्राद बेल सेगा एह स्टेटन तो पास नहीं करवाया गया सिर्फ पार्लिमेंट पास किता सेगा इस करके supreme court ने कह जाता के that act is null and wide oh applicable नहीं है now key repercussions होन गया that's a separate matter altogether फिर कदे discuss करांगे पर एंफर्मेशन था नूपता होनी चाहिए next is section 24 of the banking regulation act maintenance of SLR now SLR दा मतलब किया statutory liquidity ratio and SLR is governed by which section of a banking regulation act section 24 of the banking regulation act so maintenance of SLR MSF extension of extension of relaxation extension of relaxation now is the मतलब पहलना पता होना चाहिए SLR की है I think ओधे बारे आप अलग गल करांगे CRR SLR MSF रेपो रिवर्स रेपो एकड़ी कड़ी चीज़ा हों दियाने इदे बारे जरी सी banking awareness वाली class की उदेच अपने कोर्स देविच हो MSF और देविच की फरख है basically आप एस समझ लिए रेपो ते MSF देच की फरखा जाना हो MSF is basically overnight borrowing facility what is MSF MSF is a marginal standing facility the full form है और इदा परपस की है it is overnight borrowing a facility overnight now example देता और दे होते ता अनु एभी पता होना चाहिदा है मैं खेल में थानना पहला में डिसस किता सिगा दो चीजा में थानना होने डिसस कर दे हैं क्योंकि कोबड दे टाइम दे होते बैंका दे कोल किते ने किते मुश्किल आ रहे सेगी maintenance of their account जिमें के मैं थानना पहला भी वीडियो चिगाल किती सेगी कि सारे बैंका दे account किते ने रिजर्ब बैंक अफ इंडिया दे कोल ने और मैं थानना यह भी दस्या सिगा जे फर्ज करो मैं थानना चेक दे देता और तुसी चेक मेरा account state bank of india दे वेचा है थोड़ा account पंजाब national bank के दे वेचा है तुसी ओस चेक नूँ की करोगे पंजाब national bank से जाके जमा करा दे होगे ठीक है जी पंजाब national bank की करेगा ओस सारे बैंक ओ चेक जड़ा से गा हो state bank नूँ पैजेगा ओ किनू पैजेगा reserve bank of india नूँ पैद देगा that means और state bank of india दे खाता किते है reserve bank of india दे कोल है कदे कदाएं ऐस तरह भी होंगा है के bank दे खाते पैसे काट जान देने ना इन दाट पर्टिकुलर केस बैंक की करदा है ओहो reserve bank of india तो बारो करदा है और जड़ी बारिंग फिसिल्टी हों दिया हो आपा रेपो फिसिल्टी कहने है पर रेपो फिसिल्टी ओहो जड़ी सी द चल दी रहे गिए हों बट एड़ लास्ट मोमेंट जो दो कोई चक्यों कि आजगा 24-7 बैंकिंग चल दी पही है जो दो कोई लास्ट मोमेंट होते कि ऐसी पूजिशन आ जाए कि बैंक देश पैसे काट रहे ने ता बैंक्स कैन टेक फिसिल्टी काइंड और बॉरं फिसिल् कि क्योंकि बैंक कांदे कोल किते ने किते लिक्विडिडी पॉजिशन खराब हो सकती है तो उन्हांने कहा सिगा कि दो परसेंट ओफ ऐसलार टीक है टू परसेंट अफ ऐसलार एथे तक जा सिगा ओह बॉरू कार सादे ने पर क्योंकि कोवर्ड ये पॉजिशन चल रहे सीगी इस कारके उन्हांने इस लेमेंट को बदाके एक परणट को दाके तिन परसेंट कर देता सिगा तांके बैंक का देकोल सुफिशेंट कैश पॉजिशन होवे और जड़ाच्या क्या हो वापस ना जावे हों तो इस फसिलिटी नो 31 दिसमबर 2000 की तक एक्स्टेंड कर देता गया है तो यहांने बिपिंग इंटो SLR तो मीट MSF रेक्वार्मेंट देट थाइस बिच्टेंड अप्ट प्रिक्लिक्लिक्ट देसमबर 2021 थोड़ा जया टिकलिश जया क्वेश्चन है यहां लेवल क्वेश्चन है जे सीनर मने लेवल देज़ें को अप्रिदे बैंका दिगाल का रहे हैं उत्थे क्वेश्चन आसाद है लोर लेवल देते हैं क्वेश्चन नहीं पुच्छा जाएगा हैं मॉनिटरिंग ओफ कैश इन एटियम्स ना एटियम्स बारे आप सारे जान देयां किसे ने क्या सी एटियम्स बारे भी सान्नों इंफरमेशन देनी चाहिए दिया क आप से एक्षेंग दा इंफरमेशन बार देए अटम अलसो एटम दी फुल फॉल फॉल पॉल प्या ओटो मेटि टेलर मेशीन और आइट इंक इजरी इन्वेंशन सी एटम दी इट साटे इन बृतिन बृतिन देच की होया एक वार एक कस्टमर बैंक देच गया ना बैंका इस ताइमिंग ओंदेच के सवरे दास वह तो लाकर दो वह तक कैश दी ट्रांजक्शन होगी उस तो बाद कैश दी ट्रांजक्शन नहीं होगी कस्टमर पांचिया और उस सबाज जा सिगा उनु कैश नहीं मिला क्योंके हो एक बिर टोगया देर आफटर ही थाट के जे सब्सक्राइब तो कैश निकल सब्सक्राइब देन ही अप्रोट बार्कलेस बैंक बात बड़ा बैंक सिगा ओदे चेर्मन नो प्रोच किता थे क्या कि ऐसा सुजेशन दी ती तो उस कंसेप्ट दे बेसी दो ते फिर एट्यम मशीना शुरू हुए और अज जा सी देहने के क पर किते हैं किते हैं यह से जाह हों, so that is the concept of ATMs, atms भी दो तरीक के दिया अटम से गया एक था बैंक दी अपनी एक पर एक ब्राउन लेवल एक वुद एक उपनी एक ब्राउन लेवल एक हो गई एक वाई लेवल एक उपनी एक ब्राउन लेवल एक ब्राउन दी तो इन तो बांक घरगा पर और चैसिट डाड़ काम कर देने और जड़ा वाइड लेवल एंन वाइट लेवल एटेम विडिव एटए विच कि होन दाई इस ओंड वार नॉन बैंकिंग अंपनिग नॉन बैंकिंग फैनानस कंपनिज तो दिए ATMs which are owned by non-banking finance companies these are known as white-level ATMs basically non-banking organizations कर दिया ने ताटा वास फॉर्स ऑर्गनाइजेशन जिन्हों के सब्सक्राइब कर दो होजार दस ग्यारा दी काल है कि शायद पूने दे विच फॉस्ट एटीम जड़ी सी वाइट लेवल ATM जड़ी शुरू किती के इसी और टाटा दी एटीम सर्विसेज गाए उदा नाम की है Indy Cash ऑदा की नाम है उदा नाम है Indy Cash Indy Cash बेरा इटिम नाम आप अपको एटिम जानने यह और एटिम जाके पैसे किडा ने पर एटिम जड़ी न गए आटिम जड़ी नहीं नहीं आपकर आटिम जर्द शुरू रगेंगे यह और बैंक नो यह और वाइट लेवल एटियम ओनर्ज नो कि जे एटियम पैसे ना हुए ना जे 10 कंटे तो ज्यादा किसे भी एटियम लिच पैसे कैश अउट हो गया कैश आउट दा मतला क्यों है कि मैं एटियम गया पर ओके एटियम पैसे है नहीं और इस इनू दस कंटे दे विच विच जड़ा सी उस cash ने रिप्लैश रिप्लैश ना किता गया ता दस हजार रप ये डेली दे साब दे होते उस company नो penalty लगाई जाएगी it's an important question जड़ा के exam दे विच पुच्छा जासाद है खास्त और तो मैं कहां once again के जड़े हाई-level जड़े सीने मज़े बारे question आंगे ओना चेकोशन डेफिनली पुच्छा जासाद है guideline for opening of current account in the banks also कौन खोल साद है कौन नहीं खोल साद है everybody can open the current account बट आर बेने condition की लगाई है के जड़ियां company ने बैंका तो loan लेते होए ने they should basically open their current account only with those banks जथे के ओना दा लोन चालना है ना ओधिज कुझे condition ने के पांच करोड़ तो काट जे लोन है in that particular case they can open the account in some other bank पर जे पांच करोड़ तो ज्यादा है then they have to open their account in the same bank detail that guidelines ने थानों information मैं दे जेती है basically है इंके जित्थे ता कोई limit नहीं है उसे ता जित्थे मर्जी खाता हो लो सी हो तेकर जी पर वाइड़ के पांच करोड़ तो काटदा है तो उसी किते भी खाता खोल सो देओं तेकर जी इंकेस बॉर वह नॉट अवेड़ आनी सीची वीज़ कर पांचा करोड़ तो जादा क्सपोजर है ना एक्सपोजर मतलग एनिकल लोन है एक्सपोजर है एक्सपोजर खटाव गुराइन थाड़ फॉर्शी फॉर्म्स हुचा यहांग्ज़ एन दुनों केस जी भी और सिकि only for collection purpose non-landing bank they can open their account only for the purpose of collection collection that means the main account loan account so this is the important information and restriction applies to borrow in case they have available ccvlt that can be carried out from a current account can also be carried from a cc od account as banks cbs environment liber okay it is very very important liber london interbank of rate is the reference rate reference rate that means what is the rate that is the basis of all the banks decide now you will say that london is a rate of money that is india rates of money what is the cost of money the world is the cost of money the world is the cost of money telecom because of internet we are all interconnected with each other also we should know of it also me I'm not a good answer to my account I'm not a good answer to my decide to make decide you're subject to decide I'm not only decide to be a good answer to me I'm not a good answer यह वहां पर बढ़ गया मैं जाके सब्जी मंडी वाल को जाके गाल कर रहा हूं कि कल टमाटर चाली रुपे के लोशी आज़ा सी रुपे कि में हो गए तो जी देखो टमाटर है न एदा रेट कौन डिसाइड कर दा है अजाद पूर्दी सब्जी मंडी है उत्थे डिसाइड जी उत्थे रेट वाद गया तो साध्य कोल महिंग आएगा महिंग आएगा सी महिंगा वेचांगे और अगे देड़ा दुकान दार ओ महिंगा वेचेगा ना वट ड़सेट मीन के अजाद पूर्दी मंडी देविचे जो रेट होएगा ओदा असर मैं पावें पते आले बै लेंडिंग रेट है और बांबय इंडिया थे सारे बैंक दोटे होईगा शमिरली लिवड की चीज लंडन इंटर बैंक अफर रेट इस आप बारिंग डिसलिक ऑला बारिंग डिट मतलब कि होया कि जिवेचर बैंक और बेक यह बॉरो कर दे ले सिमीरली कई वार बंक विक दूजे तो बारो कर देने एक दिन में आसे बारो कर देने बारो तो समय में फेर्षी लंडनेज ऐज फ्सकंड़ अरल विश्वास खतम हो गया एपता लगया के दो ज़ार साथ आठ देविच जदों के ग्लोबल फाइनेंशल क्राइसिस या सब प्राइम क्राइसिस जिन्हों आपने कहने हैं करसा तो सेएं आपके आपस देविच लिइस चेड़ चाड़ कीती ही फ़ी हीर इंदा मतलब के दो बैंकोने मनुक्द लिए करी कि आपस दे भीच फिर हेरा फिर हो गई ना क्योंकि ओहों रेट फिर मार्केट दे चाहिए मार्केट चाहिए था सारी दुनिया दे उसी दातर पर देख्या जावेता एक बहुत बड़ा फ्रॉड है और उस फ्रॉड देनाल पता नहीं अर्बानी खर्मार पैदा दुनिया दे नुक्सान होया है पर फिर उहीं गया ना कौन कहे रानी अगा तक बेसिकली उन्हां तो पुछनोड़ा कोई है नहीं इस गलबारे पर हुन होया की है क्योंकि उद्धी रेपोटेशन खराब होई है आर्बे ने कहा है लिबर दा सानु खेड़ा छड़ना पैने क्योंकि लि बेच लेला काउड बनाया किया डूजा किया स्टर्लिंग ओरॉरॉइट इंटर बंक इवर एवरेज रेट है नाव एक क्यमे कड़ेशन होए यह नूद द राइट नहीं पर तान्न दोना दी भॉल फॉल फ़ॉर्म पता हुनी चाहिए लिबर बारे पता होना चाहिए जिस ने लंडन चा लिबट सेगा इंडिया इंडिया दिए देच इन्टर्बेंक को फॉरड ओटराइट चैनल विच जड़ा के लिबर यूज करदा सिगा तो आर्वे ने कहा के इन्हों विएसी यूज नहीं करना तो दाट सेने इंपोर्टन इंफरमिशन फॉर आल आफ यू मैं लगदा के तौन है जानकारी काफी ठीक लगी होएगी इंट्रस्ट ऑन अंक्लेम्ट अमाउंट अफ्टर डिपॉसेट मैच्चोर्ज जदो कोई अफडी मैच्चोर हो जाए और उधी पेमिंट ना हुए तो तो सी किन्ना व्याज देना है जिए या ओव तो प्हुक्ष इस सबस्क्राइब, कोई नहीं नहीं देना या सेविंग दा ब्याई देन ना और भिनें इस्टुक्ट्रीश चू किती यर्वारे है after term deeper matures and proceeds are unpaid because banks amount left in unclaimed with the bank shall attract the rate of interest as applicable to saving account or the contracted rate of interest on the matured ftd whichever is lower yata same bank the rate did the nephew which hour is lower normally saving bank rate so that means the rate of applicable the norms are applicable to deposit in all commercial banks small finance bank local area and cooperative banks also cooperative bank loan up to five crore to other bank director without board approval now this information 1996 the venture hey rbne direction deeti si ke board bank de board da koi bhi member hove ta honnoo pachy lakh to za za da loan nahi deeta jasa da without the approval of the board hon eh limit pada ake kinni kaar deeti gaya 5 crore rupiah kaar deeti gaya ki hai ke 5 crore tak loan kise bhi director noo bank de director noo whole time director noo ya ah jasa ga oh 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 ah dita jasa without board approval board the approval jada jasa da but without board approval 5 crore tak da loan jasa ga oh oh dita jasa da ya o na di connected companies noo dita jasa da okay allowing retail investor to open guilt accounts with rbi rbi dee chas saving khata nikol da rbi chas current account nikol da rbi chas individual account nikol da rbi chas private companies khata nikol da because then in case i want to buy some security is a government security then how do i buy it okay so basically through perla chasiga ah jade saade brokers ho de una de through you could buy 99 percent basically dikha java ta jina di government security jade sale hundi hai oh ho waddi waddi organizations hi buy kar diya ne bank ho gaya insurance companies ho gaya ya ya fis ho gaya ya they buy but hun government na rbi niyi kya kye kya retail investor o bhi purchase karsal jada so retail investor purchase karna wa sse rbi chas ka ta bhi chahe da oh special khata ho ega oh koi 的是 saving khata ya current khata nahi ho ega us khata nukie kya jaya ga online retail direct guilt account individual retail investors individuals retail investors individuals retail investor individuals they can uh open the account retail direct guilt account with rbi for purchase पुछांत पुछासरोगे जैएगा तरहर देखे पुछिजन एक पुछी जासर दिया के अडिधि में फिर कहां के अड्वार्स वाले कॉऩच्ण चाहिए चीज पुछी जा सकती है आर्बियाई टेक्स एक्षिन और मास्टर कार्ड एंड एशिया पैसिफिक पी टी लिमिटेड नौ मास्टर कार्ड वीजा और अदर कार्ड जिनने भी क्रेडिट कार्ड ने उना दा जड़ा सर्वर है और उदे जड़ी इन्फर्मेशन है टेस्ट क्योंकि अगया सर्वर आउट ऐंडिया है और बिया ने-किक थार ए҉न्दे इंडिया इंडिया देवीच होना चाहिँ देने डायset century साडव यह अपने डेटा है इंडिया सर्वर इंडिया देवेच मनाओं सो क्योंकि उन्हाने नहीं बनाया इस करके आर बेने के है कि तुसी अग्येतों हो और कोई कार्ड इशू नहीं कर सदे तो दाट इस दा इंफर्मेशन जडिके इंपर्टन इंपर्टन इंपरेशन है मास्टर कार्ड और अशिया पैसिफिक और एक वीजा नूबी ओना वीजा एंड एमेक्स अलसो वीजा एमेक्स एभी मैं यह था पहला कर चुक है आप यह आ जाएगा आगे है ओना नूबी कहा गया है के तुसी भी तरह सिगा कर्ड कॉई नम्या कर्ड इशू नहीं कर साथे बेका इंपर्धार न कोंप्लीड विदा इंस्यक्षिण ओं रर्जर्वा बंक अफ इंडिया Mandatory leave for employees तेका जी इस वरी वरी इंपार्ट इंपर्न इंपर्मेशन mandatory leave for bank employees यह देख्या गया है के बैंकां देवेटिदेडे फ्रॉड होए ने उस सब तो ज्यादा काम करने वाले बंदे कर देने कदे छोटी नहीं लेंदे एनना सिंसीरली काम कर देने के लगदा है के मनेजरानों के इस तो वद्या बंदा तो होई नहीं सब देख्या के चौभी कंटे बेंक दा कमी करता रहेंदा वहां बट पता ओधों लगदा है के जदों उत्ते कोई फ्रॉड हो जाना है इसे करके आर as a prudent operation risk management measure bank shall put in place a mandatory leave policy wherein an employee post incentive position shall be sent compulsorily on leave for a few days not less than 10 working days कुछ दिनावास से छुटी पे जाएगा बिना दस से छुटी पे जाएगा गास दिन तो वद होईगा काटनी शुटी होई गयो okay so this is the mandatory leave policy the exam question आए आसाद है के आर बेने किस तरह दी policy बनाई है के रिस्क मैंने में अंडर के बेंकाज फ्रॉड ना होवे ओ छुटी बारेगाल कि कर सादेने किस तरह दी चुटी बारेगाल किती है ता mandatory leave policy हो दे चांसर होएगा दूज़ा होईगा के बन सब्सक्राइगा गाइडलाइन फर मैंजिंग रिस्क इन आउट्सोर्सिंग फैनेंशल सर्विस्वाइग कोप्रिटी बेंक्स सारे बेंकना अजिकर बाराइट बाहर तो कम कर रहों देने के चलो जी सारी को स्टाफ आट यह तरह अशी बारो कम करवा लें इन दैट पर्टिक्लर केस कोई पॉलिशी ता होनी चाहिए ने और उप पॉलिशी दे मतावज़ासिगा उदे चे रिस्क किना है उस चीज़नों भी असेस करना बहुत जरूरी होना चाहिए वदे वास्ते की होना चाहिए प्रॉपर गाइडलाइन्स होनी है चाहिए ने कॉपरेटिव बैंक स्वास्ते भी आर्बे इने क्या है कॉपरेटिव बैंका नो जे तुसी अपनियां सर्विसेज आउट्सोर्स कितिया ने इन दाट पर्टिकुलर केस यू मस्ट फ्रेम राइट गाइडलाइन्स ताके रिस्क मैंजमेंट प्रॉसस्स दे अंडर उत्थे कोई फ्रॉड ना हो जाए एस चीज़ नो देखा जाना बहुत जरूरी है ठीक है जी कॉपरेटिव बैंक साइड्स अड्वास्ट कॉंड़ इस पर ले चाहिए ना चाहिदा जाए डिज़ेंगे। जरुट जरु कोई ने बहुत ख़िए। आपने को जाएक जाए ना स्थेटुए नियूस ईना में पर घॉंड़ देखना है डीकॉंड व्रॉस साथा। दी क्योंकि एक वेस्टन एक्जाम देफिनेटली आन्दा याउन्दा और क्योंकि इस साल देवेचे डेफिनेशन चेंज होई है एक वेस्टन रहना ही रहना किते ना किते के MSME की चीज़ हों थी है सो पहला जड़ी यह डेफिनेशन सी उदेच मनफेक्चर वास्ते अलग गाइडलाइन न सी गिया और सर्विस वास्ते अलग गाइडलाइन सी गिया उन नहीं एह जड़ी डिस्टिंग्शन सी एक खतम कर देती है और जे मैं कहां कि होने याद रखना भी सौखा हो गया असी याद के मेरा अख्वाद ने है इस चीज नो इस चीज नो तहां ओधे मेंच असी देख देया के असी की कहने MSMD फुल फॉल पर्म क्यों होई नो मैं क्यों स्माल एंड मीडियम है क्यों आद मीडियम इस स्माल एंड मीडियम एंटरपाइज केड़ होई जिदे विच इन्वेस्टमेंट ओ किनी है एक क्रोड है और जडि टर्न ओर है ओ पांध क्रोड है तर्नोवर तर्नोवर के नहीं है पांच करोड है figures and crores ठीक है जी फिर मैं हुआ करोड नहीं लेहा के थे भी figures and crores ठीक है जी so that means now if I say here एक करोड investment और पांच करोड तक जे तर्नोवर किसे organization दी है ता उन्हों सिकी कहांगे उन्हों micro enterprise किहा जाएगा so that is the new definition under the new law और जे अपां small कहना है ता उसनों अपने 10 गुना कर देता है थे हो that means के investment 10 करोड हो गई और turnover पजा करोड हो गई और जे medium कहना है ता investment पजा करोड हो गई और turnover 200 पजा करोड हो गई tak this means मेंगे which is multiplied byhn this is multiplied by five on एक पांच दास अओ गया तो इक तास पंज नियुक्टं कोई तर Wouldn अ邦म हो गया है पांच में यहा। तेके जी, so that is how it is very easy to remember now the definition of MSME एक क्वेश्चिन एग्जान देचे पक्का इस ची देवते आना ही ओना है now इदे विच होर की क्लरिफिकेशन है, all lenders now all entrepreneurs are required to register online and obtain उद्यम registration certificate किसे ने भी loan लेना है, ता he should register on the MSME दे उद्यम पोल्ट देवते जाके उद्यम registration certificate obtain करेगा कुछ नहीं करना, बड़ी simple information जी ओड़ी पोटन करनी है that means जे थोड़ी प्रॉपराइटेश भी कंसार नहीं ता थोड़ा अपना अधार कार्दा नमबर, अपना पैन कार्दा नमबर अपना address, ओ चीज़ा तो अधार कार्दा नमबर आजएंदा और थोड़ी देर बात अनू एक certificate दी information आजे के तो शी उन्हों download कर सा देओ and you can keep that in record also so your msme gets registered under this particular act with the msme ministry now ओदे बहुत सारे benefits जड़ने msme नू मिल देने उथा नू मिलने शुरू हो जानगे दे विच्छो and similarly ये भी के है all lenders are required के जे किसे banker ने loan देता है किसे msme नू तो उस msme दा है उद्यम रिजिस्टेंस रटिकल्ट अब्टेन करना वी उद्यवास्ते जरूरी कर देता गया एक question definitely ये मिचो आना चाहिदा ना आर्बिय इंपोज़ेश पनल्टी अन थ्री या उन्हों वाइलट करेगा तो उस्ते पैनल्टी लगेगी लगेगी so that is what they must have done थे आर्बे निवन थे पैनल्टी लगा देती वी अनुन नहीं लगया कि किनि किनि पैनल्टी लगा है that is not going to the question पर थानु पता होना चाहिए के और रिसेंटली इड़ी मैं थानुन गालतसरी सिया थे के आर्बे ने HDFC बैंक दे दस करोड़ी पनल्टी लगाई है for violation of the guidelines violation किसी कि के उनना ने force किता सिगा अपने कुछ डीलर्स के भी कुछ समान में चन वास्ते थे काई जी so because banks are not supposed to deal in goods they are only supposed to deal in money that is why क्योंके उनना ने कुछ customers नो force किता सी to buy certain things इस करके HDFC बैंक दे होते 10 करोड़ी पनल्टी लगाई गई है so that is what you should also understand now review of interchange fee and the customer charges मेरा account state bank दे वेचा है मैं किसे भी ATM ते जाके पैसे लाए साथा ना yes I can go and uh किसे भी ATM ते जाके पैसे लाए साथा है ने पैसे के ने देते है HDFC bank ने देते है अकाउंट किते है डाइबिट अपिर HDFC bank नों की फैदा होया जी अच्छे कि उन्हाने अपनी ATM भी लगाती और जाके दूज्जा कस्तमर कोई बड़ा है बैंक ला जाकर पहक डालती हो थो हूँ HDFC बैंक नो एक इंटरचेंज फीस है यह मिल दिया है that is 15 रुपए मिल देने for use of their premises for use of their ATM for every transaction तेक है जी यह में अबने मैंने क्यों फॉसे में मिल कर देता गया है 16 रुपए और और फारच ना मैंने माटी मेंटे के लिए चेक बैंक बैरन्स एंह सरफ नहीं चाहिता है, so in that case also HDFC State Bank of India नो पैसे चार्ज करेगा, पहलना पांजर पैसी गा, फिर छेर पैसे चार्ज करेगा, plus GST and all those, जिनना पर टेक्स होएगा, वो एक्स्रा होएगा, and this is applicable from 1st of August 2021, तेक है जी, ना यह दे नालना था नहीं प्रता होने चाहिए किनियां, free transactions allowed ने, you should understand कि एक customer नो एक ATM दे उते, किनियां free transactions allowed ने, अपने bank दी ATM होए था, पांजे transactions, ATM दे उते, पांजे transactions free allowed ने, और non-bank दे उते, किसे दुझे bank दे उते, ओ दे उते, पांज transactions allowed ने, जे non-metro cities ने, और metro city दे उते ने, अपने bank दी ATM दे उते, पांज, और non-bank, non-metro city उते भी पांज, पर non-bank, metro दे उते, सिर्फ तिन transactions allowed ने, तेकर जी, तो इस चीदा भी द्रासिगा, पता होना चाहिए है, ऐस तरह दा question भी है, एक्जान दे वेचे, कितने किते, आ जान दा है, और ये भी कहा गया ना आले है, कि पहली January तो इस amount नो dedicate, जे मैं कोई transactions ज्यादा करदा हूँ, तेकर जी, मैं पांच तो ज्यादा transaction कर ली है, पहला वीर पे लग दे सी, उन किलने हो जानगे हो, एक्कीर पे हो जानगे, केली डेट तो पहली January 2022 हो, एक्कीर पे हो जानगे, एक्कर पे आप पर transaction ज्यादा सी, आमांट उस नो वजा आ देता गया है, तो इट इस इंपोर्टेंट और इस लिए नो यहाँ देख्यो, Deposited Education and Awareness Fund Scheme 2014, 2014 कानून पास हो जा सिगा, Unclaimed Deposits, Unclaimed Deposits, यह ता था हुनों पता ही होना है कि बैंक का यह कोई Unclaimed Deposits, Unclaimed क्यों कहने है, ओ पैसा जड़ा 10 साल किसे ने claim नहीं किता है, उसनों Unclaimed Deposits कहा जाना है, मैं मेरे खाता सिगा, मैं कदे दिल्ली पोस्टिट सिगा, लेटस से 90 देवेट, मैं उत्तों एथे आ गया, मेरे खाते चेपांच सूर पे पहने, और केड़ा दिल्ली जाओगा, ते पांच सूर पे कटाओगा, पता नहीं खाते था, नंबर भी मैंनों याद कोई नहीं, जाके मैं बैंक के गाले के रहांगा, मेरी गाले किसे ने सुननी कोई नहीं होते हों, ना मैंनों चेक्बुक अपनी या पास्बुक लब दीनी पाई, तो I forget it, मैं चाड़ दे नचाड़ बरे की पांच सूर पे जाके दुमाग खराब करना होते हों, ना एह पे याद बैंक का अदे गोल पे है, फिर दोजार चौदा देवेच आर्बिया ने कहां के जिनना भी अनक्लेम्ड अमाउंट है, ओ पैसा बैंक आर्बिया इन्नों ट्रांसफर कर देंगे, और आर्बिया ने खाता खो लिया, उस खाते दा नाम किसी गा, डिपॉसितर एडुकेशन और अवेर्नेस फंड, DEF, DEF अकाउंट जिनना भी बैलेंस है, ओ दाट शुद भी ट्रांसफर टू रिजर बैंक आफ इंडिया, अनक्लेम्ड डिपॉसित बारे जड़ी गाइडलाइन सी गिया, तैट बेसिकली असी देख दिया, के पहला स्टे के है, के तुसी जिनना भी पैसा अनक्लेम्ड पे है, हर महीने, दे एंड दे उत्ते, तैक है जी, विदिन त्री मांस, तुसी आर्वेर्नों ट्रांसफर कर दे होगे, और आर्वेर्न किते रखेगा, उन्हों, DEF अकाउंट रखेगा, जे कालन कोई कस्टमर आके पैसे मंग लेंद आया है, ता in that case, उन्हों पैसे विद इंटरस्ट वापस कर देते जानगे, और वो इंटरस्ट केड़ा होएगा, that is, अपा देख दिया के, 2018 तक सेविंग दा इंटरस्ट लेंदा सीगा, that was 4% सीगा, फिर 2018 तो लेके, एहे मई 2021 तक साड़े तेन रहा, उन्हें 3% क्लें तो क्लें कर लेगा, तेक है, so that is the information under this particular scheme, so I think this is also clear to all of you. Next is private sector banks as agency banks of Reserve Bank of India, now असी जान देया के, government जिनने भी खाते हेगे ने, ओहो, Reserve Bank of India दे में छोल देने, but there are many issues, जड़े के commercial bank का दे थू काम किता जान दा, so that means के government, बहुत सारे काम, commercial bank का दे थू कराँ दिया, और पहला private bank का दे होते होते हैं किते हैं किते हैं किते हैं किते हैं कित Now, Department of Financial Services of Ministry of Finance उनना ने किया कि भी जड़े private sector bank हेगे ने उनना दते जड़ा embargo लगाया गया, ओह लिफ्ट किता जाना है, that means private sector bank भी government दे खाते खोल सकते ने, now किस तरह दे खाते होते होते हैं, income tax collection हो गई, pension दी payment हो गई, salaries दी payment हो गई, now यह सारी जिनिया payments हेगे ने, commercial bank का दे हो दियाने, और बैंका वास्ते एक बहुत वड़ा business है, government accounts दा, क्योंकि pension दा, पैसा, let us say, एक वार आना है, में इनने दे वेचे दिस्पर्स करना हो, ओ दास-पंदर दिन पहला आ गया, दास-पंदरा दिन में सरकारी पैसा थरको प्याय रहा गया, without व्याज प्याय रहा ग है, पर फिर भी बैंक जैसे के दो-चार दिन रखला है देने, और दो-चार दिना दे विछी जैसे उनना दे को liquidity वाच जान दी है, जो दो liquidity वाच जान दी है, तब बैंक का दे दूसरे खर्चे, data say कि जह उनना को जो आर्वे तो borrowing करनी पहें दिया, ओहो, खर्चे काट जान सब्सक्राइब और प्राइवर्ट सेक्टर बैंक का नवीड़ा सिगा इससी दी पर्मिशन दे देती गई है कि ओहों जड़ा सिगा गवर्मेंट विजनस कर सकते ने हो एसेट क्लासिफिकेशन इंकम रिकोगनिशन कोविड नाइंटीन रेगुलेटरी पैकेज नौ मार्च दोहजार एककी नौ सुप्रीम कोर्ट ने सरकार नौ किया कि तुसी जड़ा बैनिफिट देने है और चाजनाल दे देओ कस्टमर्स नौ तांके जड़ा बिजनस एफेक् जड़ा था लिएज लगाया पहलां तुसी हो थे हो तो देहां зов करो देजिन पूर्च देसे राभी क्याःक और योण नहीं लगगला कि फ़ेर अचहीं च lei झालॉझान स आपस करना सुप्रीम कोड दिये बारे डारेक्शन आई है और बैंकर ने आर सपोस्थ तू आपस कोड़्म तर बैंकर शिर्ज स्युद फिर डारेक्शन आंपस्यू स्यू अर बाव रिझाट्टी टाक सी टो जरीट तक फॉर अर्क सेट गांव इस चीजनु भी लिविट के इज बारे डारे डारे आपपा गाल ने कर दे, सुप्रीम कोट डारेक्शन से की इंटरस और इंटरस्ट शोग भी रिफंडे डारे, in respect of account which were not granted any moratorium in terms of COVID-19 asset classification shall be as per the criteria laid out or other relevant instructions as applicable to the specified category of the lending institution IRAC norms in respect to account which were granted moratorium in terms of COVID-19 the asset classification for the period in March 2020 we shall be governed in terms for the period commencing September 1, 2020 as a classifier for all such account shall be as per the applicable IRAC norms and aida matlab ki hoya ke jena no moratorium ditta sega ona deote IRAC norms de matabekhi classification hoyegi jena no moratorium sorry dahi si ditta ona no IRAC norms de matabekhi classification hoyegi jena no moratorium ditta sega ona no ik maarch 2000 be tola ki ikatthi gas 2000 be tak jada sega ona de classification npa bhohera nahi kiti jayegi ona de classification pahli stambar toh jada sega as per the IRAC norms kiti jayegi so IRAC dhi full form kiya income recognition and asset classification I think e de baare details de vich hapa ka de hao ke how do we classify and why this is called IRAC norms kyao ke hai janda hai na no so e jadao basal di gal kar dee hao o de vich hae sari ceezaan pa detail de vich hae discuss kar rane hao priority sector lending now priority sector de vich hae kujek changes aianne dothra di changes aianne priority sector de vich hae kujek changes aianne party sector de vich hae kujek change aianne that is a warehousing receipts that is a warehousing receipts that is a warehousing receipts to understand or this is for the farm credit individuals on a sariha waaste paume farmer nae paume organization nae is wao nao wada da da gya hai for farmer produce organizations waaste bhi jada sega ona waaste bhi same cheezaan kar de tega yaane loan up to 75 lakh against pledge hypothecation of agriculture produce for a period not exceeding 12 months ona waaste jada sega up to 50 lakh is the warehousing receipts so that is the first thing you should uh pata honi chahi di hai ke eh warehousing receipts de gas loan no penjadi limit to bid a ke ho 75 kar de tega so next is check truncation system across all banks check truncation system ki hon da hai pahla ta yeh pata hona chahi da hai cts guidelines 2010 2010 2010 2010 2010 cts dhe guidelines आई आई और ओदे वेच्च एवी चयक्त दा साइज कि होना चाहिए ना बड़ी इंट्रस्टिंग जी कर स्टोरी है किसे वेले इंगलेंड वेचे किसे कस्टमर ने बैंक देखो जाके पेमेंट वास्ते के हां और पेमेंट वास्ते जड़ी इंस्ट्रक्शन से गी उन्हें एक आंडे दे छिलके दे लग के प्रवाइब ने कित्थे लिख्या है कि कित्थे लिख्या है कि कावज दे लिख्या पाएगा या बैंक अपना चेक इश्यू होएगा यह बहुत परानी गाल है इंडिया दे विच्वी 2010 तो पहला हर एक बैंक दे अपना चेक दा साइज होंदा सिगे और करेंट अकाउंडे चेक वड़े होंदे सिगे हर एक दा साइज अलग होंदा सिगा कि सारे बैंका दे चेक दा साइज एस पर सीटी एस जड़ा सेगा होएगा 202 mm by 68 mm that is a standard size और ओदे ते केड़ी केड़ी चीज होएगी ओभी स्टेड़ाइस कार देती गई सो एट इस सीटीस 2010 गाइड़ाइज है इसे नाल नाल जड़ी सीगी होर चीज देखन वाली है दाट इस के सीटीस सिस्टम होना ने कहा है के ओल बैंक्स दे विल स्टार्ट अबलिमेंटिंग सीटीस सिस्टम बाए 30th of September 2021 CTS system की होंदा है और एहे exam question कही वर पहला भी आ चुक्या है CTS system देविच की होंदा है basically in case of CTS system there is no physical movement of the check from one branch to any other place example दे तार दे होते मेरा account state bank of India दे विच है थोड़ा account पंजाम national bank दे विच है मैं एक check कटके था नो एक लाखर पर देता के तुसी मेरे account सो एक लाखर पर विड्रॉ कर सा देओ तुसी ओह चेक पंजाम national bank दे branch में जाके जमा कर देता जित्थे थोड़ा account है ना वे पुराने system की होंदा पंजाम national bank सारे चेक इक ठे कर दा सिगा कर देखा और टोटल कर दा सिगा कि स्टेट बेंक देखोल किनी अतोल माउंट किया है केंडर किसको किनी जएक जा रहे न किनी अमांट बाल दिये नो पंजाब नेशल्ल बैंक मेरी बैंकस्थोज्जा हें सब्सक्रेंगर आपस छेग करसंट है कर दो घएigon में थ्वनों देता सिर्थ उसी पी न मीने सारे च्छेक इकठे बंडल बनाके कि blondफ रंच धा면 आगास उसी मेरा अकाउट है उस ब्रांच में चाज रहना दा शींगा और ब्रांच वाले चेक करदे शींगा कि मेरे काउंच पैसे हागे कि नहीं हैगे और यह ईएगे ने ता डैट मीज़ चुपकर जाओ एदा मतलब कि स्टेट-बैंक दा हैड़ाफ लुट जा सिगा पिएन फेमेंड करद जनाब देखाते ही तब पैसे है नहीं तुसी जेड़े कस्टमर ने था नो चेक देता उन्हों चेक वापस कर देओ क्यों क्योंकि जिस बंदे ने चेक देता हो देखाते ही पैसे है नहीं नाओ दाट वश्चितम होन्सीटियस की होगा मैं थानुच देता धोड़ा बंक की करेगा उस चैक दो स्कैन करेगा स्कैन करके पी एन भी दे हैड़ फिच पैंड़ पैड़ देगा और पी एन भी दे हैड़ ऑफ़ ज्रासिगा सारे स्कैन चेक्ष दी एक अमांट बनाके ज् वोदे सिस्टम करेंगा है नाउ अए ये सी एच शिस्टम नेशनल आटोमेटेड क्लिरिंग हाउस जड़ा के वन्स अगेन एन पी सी आई मेंटेन कर दी है वोदे थुए है जेड़े सिगे चेक अदी इन्फर्मेशन स्टेट बेंग दे को चले जाएगी तो आखन देंगे है सिरफ स्केन गया है जड़ा चेक मैं थोनों देता सिगा है तो आएगा चप्रहण देता ओपन्जाब नेशनल बेंग धिसे ब्रांग दिची पर किते ओर नहीं किया है ओच एचल्डाओं एचल ने कि टेडान जयान आना पहले चाहर चाहर पांच दिन लाग जान देंगे अको दिन चे काम हो जान दांगे है तक कोज जयादा हो सके so this is known as a truncation system it is not discontinuity discontinuing the flow of a physical check on its way of clearing houses because there is no physical movement of check from one place to another in case of a CTS system so my details are no each is some other way home base of three framework on liquidity standards now basal three framework on the liquidity standard now thonu ahthe pata haana chai da hai n s net stable funding ratio net stable funding ratio तो एक लिक्विडिटी कवरेज रेशो जिवें अपने को सी आर आर और एस एल आर है कि में दो रेश्यों और इंट्रोडियूस होई याने ना बारे डिटेल्स फिर कदे काल कर दियां पट नेट्स टेबल फॉंडिंग रेशो वास्ति जासेगा उना इंप्लीमेंटेशन होन उसनू कहा सिगा के भी इस तरी तक नेट्स टेबल नगे दोन ऊपकी निए बेसल्टी आओ अकनल इंपरटेंट निया सकते ही आपितल कंजरीशन बफॉर क्या जाना है और आओ त्यूम्रीशन बफॉरेशन बफॉर बबेसिकली टाई पर्सेंट कंपिटल कंजरीशन बफॉर होना चाहिधा है यह कोदमनी पूरा करना क्योंकि इस स्टार्टेड बेसीकली वे लड़के दोहजार चौदा या पंदरा तो शुरू होया कि हौली हौली करके दोहजार उन्य तक पूरी हो नहीं फिर दोहजार बी किती गई फिर दोच्टिक ही किती गई कर देता गया है कि एहे लास्ट ट्रांश्ट रहा सिगा एक एक अक्तूबर दो हजार एकी तक इस चीज नो वदा देता गया है और क्रेड़िट टू MSME और जर्बेंक आफ इडिया ने नहीं गाइडलाइन देती है कि न्यूँ MSME मतलब की होया कि ओहो MSME और्गेनाइजेशन जिनना ने पहली जन्वरी दो हजार एकी तक कोई लोन नहीं लिता अगर उना नूँ कोई लोन दिता जानदा है ता ओस लोन दी अमाउंट नू ऐसे लार देविचों जड़ा सिगा कटा आंदी परमिशन देती गया कि या कि बैंक अबनी शेकूरिटीज का ट पर्चेज कर निया पएन कियां तक है ताट्स वेरी इंपोर्टन इंपोर्टंट इंपरमेशन क्योंके बैंक कि नहीं कि बदला के लोन देंदें निया हो दो अपने शीयृटीज भी मिन्टें करनी पैन या पाइन थिया निया ना एदे बास्त यह भी कहा कि किसे कर्स्टों पच्ची लाग तो जादा दा लोन नहीं होना चाहिए थे इस एक्जम्चन विल बेविल बेवल ओनली अप्ची लाग पर बार डिस्पर दू फोर्टनाइट एंडिंग पहली कुछ तक पहली कुछ दो तक जिनने लोन नवें मैं से बीनु किते जानगे और उना दी अमाउंट पच्ची लाग तो काट होएगी तो दोस लोन जैसे के उत्थे जनने पैसे लगाई जानगे उड़ा हो अपना सी आर आर देविचोंज रसीगा ओदेचों एंडेट टील देविचों काट कर सरद है तो बैंका वासे एक बहुत बड़ी एक इस बार यह हो फॉर्द परपड़ दिस एक्जंप्चन निव एमस्मी बॉर शाल वी डिफाइंड आज दोज एमस्मी बॉर्ड हो नोट अवेल एनी क्रेट फिलिटी वाले बैंकिंग सिस्टम एज वान फॉर्स जनरी दो हजार रिकी ता कोई लोन ने लिता उन्हों नवी सियार ओहो कटा सक्देने इंट्रोड़क्शन अफ एलफ एमस्फ पर रीजिनल रोल बैंक्स रार बीज वास्ते पहला ए फसीलिटी नहीं सी मस्फ एंड लेफ दी फसीलिटी वात इस लेफ लेफ एस लिक्विडिटी अजस्टम फसीलिटी नह अंडर लेफ बैंक्स नो किस तरह नहीं सारी हैं चीजां पता हूनी है रेपों ते रवर्स रपों की होना है और MSF और MSF और MSF और मारजना स्टनेटी नहीं थी नहीं सीलिटी अर्वेलेबल तो दे शेडूल कमर्शल बैंक्स बट इस पासिलिटी था ना बेन एक्सेंड टो आर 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 बीज ऑल्स पहल प्रवाइद अनाने कोर मकिंगिंग इंप्लीमेंट की और मिन्यम करार रेची 9% ओना भी यहीं अदे अर्वी कंपलाइट वेधर ॉई पंप्ले मैं एक यहीं बाद इम्परटन इप्लेमेशन है आइधिंक तन्हों इस बारे पदा होना चाहिँ दार इस बूद आर्वी So, next असी देख देह देवे चहें, just a moment, introduction वाला काम होगे सादा हें, that is what we have done. Now, introduction of LAS, for this we have also done, limit on exposure to single and a group borrow for lending by urban cooperative banks, urban cooperative banks वास्ते, there are limits, basically हरी commercial bank देख देख लिमित है, के तु सी किसी बंदेनु किना लोन देख देख देख, okay, so urban cooperative banks वास्ते पहला लिमित सी, that was 15% देख चाली परसेंट, सिगी, Now, 15% किसी दा, for a single borrower, so it was 15% for the individuals and for group of borrowers, it has been now made 25%, 40% कटाके है, 25% कर देता गया, and for of their tier 1 capital, किसी दा, of their tier 1 capital, so that means, जे किसे urban cooperative bank देख, जे tier 1 capital 100 करोड है, ठीक है जी, ता उसनो किना लोन देता जासेदा, एक customer नो वाद वाद 15 करोड दा लोन देता जासेदा, और जे group of borrowers है, तो उननों 55 करोड दा लोन देता जासेदा, ठीक है जी, तो capital देख, tier 1 हो दिया, tier 2 हो दिया, यह चीजहां बारे prudential norm जादूर गल कर देया, ओदे विच्छे इना चीजहां बारे discuss किता जानदा है, और फिर उस तो बात किया है, the revised exposure shall apply to all type of fresh exposure taken by urban cooperative banks, and USB shall bring down their existing exposure which are in excess of the revised limit, latest by 31 March 2003 तक, let us say किसे नों 15 क्रोड नी तुसी भी क्रोड दा लोन देता होया individual नूं, ता ओहो 31 March 2003 तक तुसी नों किते तक लेके आना है, उनों 15 क्रोड तक लेके आना है, जे group of borrowers नूं, तुसी लेटस से कि 40 क्रोड दा लोन देता होया पहना है, और होन जड़ा सिगा किना होना चाहिए, पच्छी क्रोड होना चाहिए, ता दो हजार तेही तक है, पच्छी क्रोड तक limit आ जानी चाहिए, जड़े दिया, UCB shall have at least 50% of the aggregate loans, this is very important information, प्राइटी सेक्टर दे विच खासता होरते है, इरेटी चीज तहनों पता होने चाहिए दिया, और मैं वंस अगें कहां कि कॉपरटी बैंक चे जे कोई प्राइटी सेक्टर प्राइटी सेक्टर सारे बैंका वास्ते गाइडलाइन से की ही तो होन आर बेन की कहां के ओदे पार में चलों अग्री स्काल कर देयां के एक फिफ्टी पर्रेंट अग्रिगेट लोंज और अडवांस इडवांस कॉप्राइजिंग लोन और मोर दन 25 ल या तू पर्सेंट तो जड़े लोन ने ओ पच्छी लगतों काट होनगे या ओना दी लिमेट किनी होएगी इस पेसंट कि पॉpuँट 2 पर्सेंट अफ दा ट्रवन कैपिटल सो उ एس लिन अग्रोड दी ये वन कैपिटल है तव gooosta किना बने हो ओऊ गो डोग करोड़ बने डंट कर दे trainer window हो ओ थाड़ा वी लखर के बने हैं, so that means के पंजाभ परसेंट लोन थाड़े वी लख तो कट दे होंगे, that is the one thing, which are subject to a maximum of one क्रोड पर बॉरर पर लिमिट और जड़ा maximum लोन के से कस्टमर नो देता जाएगा, that is one क्रोड थाड़ा हो, इस लिमिट दे विच थाड़ा, के पंजाभ परसंट तो जड़े लोन है के थाड़े हो, इस लिमिट दे विच होने चाहिए देने, और दूसरी चीज़ रहने की है, यह Tier 1, Capital for this purpose shall be reckoned in the manner, shall not adhere to the revised exposure limits, इसको छोड़ दो, इन चाहिए दने आपा है, और परायटी सेक्टर दिया, जे नविया गाईलाइन आया ने, that is for the urban cooperative banks, के पहला तजी में थानु कह रहे है के 40% लोन परायटी सेक्टर नो होने चाहिए दे, होन, आर बिया है के 75% थाड़े लोन जड़े ने, that is for the loan, they should be to the priority sector, और परे क्योंके एकदम नी किता जा सथा, ता एक कती माज 2001 तक 45% होने चाहिए देने, 2002 तक 50% होने चाहिए देने, 2003 तक 60% होने चाहिए देने, और 24 दिवेच, urban cooperative bank जिने ने, they should achieve 75% of their total loans as a priority sector loan होने चाहिए देने, so these are the amended guidelines for urban cooperative banks, और यहें, last information है, साथे कोल, mobile-aided note identifier, money application एक लांच किती है, for those persons, which are physically challenged persons, और जेना दे वीजुल ही मदलग के physically challenged हैंगे ने, ओह नोट नोट नो अदेंटिफाई नहीं कर साथे, ता उना आपस्ते मनी अप्लिकेशन है, डाउनलोड कर दिया है और दिया है, and it is able to identify के है नोट हैगा, हजारदा नोट, ता पांचावदा नोट है के केडा नोट है, और जाली नोट है के है ता रिल नोट है, so that is the money application डेके आरवे ने लांच किती है, and this is अदे नोट है के नोट है केने, ता महत्मा गंदी सीरीज वाले नोट है के नोट है नोट है चेक कर सकती है, so these are the latest guidelines डेने कैसी कहने है के, banking डेचे इंपलेमेंट होया ने पिछले एक साल डेच, so एना नोट है चंगी तरह देख लेता जावे, एना देचे कोई नोट है कोई नोट है कोई नोट है कोई नोट है आ सकता है, so with this, we complete this particular series of latest guidelines in the banking industry. So, in case you want something more information, एक कल वीडियो एक होड पाद यांगे, के MCQs उचेक डेचे के, उना उनूँ भी आपा असास कर लांगे, but this is the information डेचे के थड़ना आज जासी share कर रहे है, thank you.